तेकनोलजी ने सेहत की देख भाल को कैसे बेहतर बनाया है। तेकनोलजी डाक्टरों को सेहत के मसाइल का जल्द पता लगाने में मदद करती है और इलाज के मयार को बेहतर बनाती है। जिससे जिन्दा रहने के इमकानात बढ़ जाते हैं। तेकनोलजी ने मुवासलात को कैसे मुतासिर किया है। तेकनोलजी ने फौरी पैगाम रसानी, वीडियो कॉल्स, और सोशल मीडिया के जरिये हमारे बात करने के तरीपे को बदल दिया। अब पूरी दुनिया के लोग आसानी से जर सकते हैं। सेहत के मसाइल की जल्द शनाफ्त करने पर टेकनोलजी का किया असर हुआ है। सेहत की देख भाल में टेकनोलजी ने जदीद आलात के साथ हिलाज में बेहतरी लाई, सेहत याभी के बेहतर इमकानात के लिए मसाइल को जल्द पकर लिया। जदीद आलात के साथ, टेकनोलजी डाक्टरों को मसाइल की जल्द निशान दही करने में मदद करती है, उनके मज़ीद खराब होने से पहले उनका इलाज करती है। टेकनोलजी बखा की शरर को कैसे बेहतर करती है? ये मुफटलिफ बीमारियों के इलाज को बेहतर बना कर बखा के इमकानात को बनाता है। सेहत की देख भाल की टेकनोलजी के फवायत किया है। इलाज के बेहतर नतायित कम शरह हमवात और मरीजों की बेहतर देख भाल। टेकनोलजी बीमारियों को रोकने में किस तरह मदद करती है? बीमारी को जल्द तलाश करके और उसे मजीद बढ़ने से रोक कर। How has the internet changed communication worldwide? The internet has turned the world into a global village, letting people from different places talk through video calls, emails, and social media. Internet ने दुनिया भर में मुवासलात को कैसे तबदील किया है? Internet ने दुनिया को एक आल्मी गाउं में तबदील कर दिया है, जिससे मुफतलिफ जगहों के लोगों को video calls, emails, और social media के जरिये बात करने का मौका मिलता है. How do businesses benefit from the internet? They use websites to sell products easily, letting customers buy things from home. कारूबार internet से कैसे फाइदा उठाते हैं? वो मसनुआत को आसानी से फरोफ्ट करने के लिए web starters का इस्तिमाल करते हैं, सारिफीन को घर से चीजें खरीदने देते हैं. What was communication like before the internet? It involved writing letters and waiting for postal services to deliver messages. Internet से पहले मुवासलात कैसा था? इसमें खुतूत लिखना और पेगामात पहुंचाने के लिए postal services का इंतिजार करना शामिल था. How has the telephone changed with technology? It's become portable with cell phones, allowing people to communicate from anywhere. Technology के साथ telephone कैसे बदला है? ये सील फोन के जरीए लाने ले जाने के पाबिल बन गया है. लोगों को कहीं से भी बातचीप करने का मौपा देता है. How has technology changed the way we store information? Technology allows us to store information digitally on devices like CDs and microchips instead of using lots of paper. Technology ने मालूमात को जफिरा करने के तरीपे को कैसे बदला है? Technology हमें बहुत सारे कावज इस्तिमाल करने की बजाए CDs और microchips जैसे आलाग पर digital तौर पर मालूमात को जफिरा करने की इजाज़त देती है. What keeps digital information safe? Passwords and codes known only to the owners protect information stored on technological devices. Digital मालूमात को किया महफूज रखता है. Passwords और coders जो सिर्फ मालिकान को मालूम होते हैं वो तक्नीकी आलाग पर महफूज करदा मालूमात की हिफाज़त करते हैं. What benefits has technology brought to the agricultural industry? Technology helps understand climate changes and conditions suitable for different plants. Technology ने जरी सनद को किया फायदा पहुंचाया है. Technology मौसमियाती तबदीलियों और मुफ्तलिफ पौदों के लिए मौजू हालात को समझने में मदद करती है. How has agricultural biotechnology improved farming in harsh environments? It allows plants to be engineered to survive in places like deserts and resist droughts. I.O. technology ने सफ्प महुल में काश्टकारी को कैसे बेहतर बनाया है. ये पौदों को रेगिस्तानों जैसी जगहों पर जिन्दा रहने और खुश्पसाली का मुपाबला करने के लिए तबदील करता है. What's the purpose of genetic engineering in agriculture? It aims to introduce specific traits into plants to make them resistant to pests and harsh conditions. How do natural forces disrupt human life and economic activities? Floods wash away farmland, homes, and fertile soil, affecting crop growth. Fires burn buildings, crops, and forests, impacting human life. खुदरती आफात इंसानी जिंदगी और मुआशी सरगर्मियों में कैसे खलल डालती है? सेलाब, खेती बाड़ी, घरों और जर्फेज मिटी को बहा देता है, जिससे फसल की नश्वनुमा मुतासिर होती है. आगी मारतों, फसलों और जंगलात को जला देती है, जिससे इंसानी जिंदगी मुतासिर होती है. What technological solutions help manage excess water from floods? Large dams store excess water and generate power, reducing flood damage. कौन से तक्नीकी हल सेलाब से इजाफी पानी के इंतिजाम में मदद करते हैं? बड़े dam इजाफी पानी जफीरा करते हैं और बिजली पैदा करते हैं, सेलाब से हुने वाले नुफसान को कम करते हैं. How is fire controlled and used through technology? Technology harnesses fire for heating homes and processing industrial materials. Technology के जरिये आग को कैसे control और इस्तिमाल किया जाता है? Technology घरों को गरम करने और सनती मवाद की processing के लिए आग का इस्तिमाल करती है. Technology के जरिये पाबिल तच्दीद तवानाई के कौन से जराए इस्तिमाल किये जा रही हैं? वा की तवानाई को बिजली पैदा करने के लिए इस्तिमाल किया जाता है और शम्सी तवानाई को घरों में इस्तिमाल के लिए तबदील किया जाता है. Why is transportation considered an important aspect of technology? Efficient transportation, like cars, trains, and airplanes, is essential for work commutes, goods transport, shopping, and visiting loved ones. Nappal Wow Hummel को technology का एक हम पहलू क्यों समझा जाता है? कारू, टरेनों और हवाई जहाजों जैसी मुसिर नकल वाओ हमल, काम के सफर, सामान की नकल वाओ हमल, खरीदारी, और अजीजों से मिलने के लिए जरूरी है. Technology कारूबार और अफराद दोनों के सफर पर कैसे असर अंदाज होती है? नकल वाओ हमल की जदीद टेकनालोजीज वक्त की बचट करती हैं और सफर के मुसिर इफ्तियारात फराहम करती हैं. Why is transportation compared to basic needs like food and shelter? Advanced transportation, like cars and planes, is vital for daily activities such as work commutes and visiting family. खुराक और रहाइश जैसी बुन्यादी ज़रूरियात का मकाबला नकल वाओ हमल से क्यों किया गया है? गाडियों और हवाई जहाजों की तरह जदीद नकल वाओ हमल, रोजमर्रा की सरगर्मियों जैसे काम के सफर और हांदान से मिलने के लिए बहुत ज़रूरी है. How has transportation technology evolved in recent times? Modern transportation has become faster and more efficient for people and goods. फालिया दिनों में नकल वाओ हमल की टेकनोलोजी किस तरह तयार हुई है? What benefits has technology brought to society? Technological advancements have led to progress and achievements that were previously unimaginable. Technology ने मौशरे को किया फाइदा पहुंचाया है. Technique तरक्ती ने तरक्ती और काम्याबियों को जनम दिया है जो पहले नाकाबिल तसवर थे.